एक धर्म पिता बनकर पूज्य महाराज श्री ने ये यज्ञ पांच वर्ष पूर्व शुरू किया था। पहले ग्यारह, फिर इक्कीस, फिर एक सौ आठ विवाह, पिछले साल एक सौ पच्चीस बेटियों के विवाह और इस वर्ष एक सौ पचपन बेटियों की शादी हो रही है। चार सौ बेटियों का पिता आप सभी ने आज तक नहीं देखा होगा, वे हमारे मंच पर हैं। हम पूज्य महाराज श्री से आग्रह करेंगे आज की संत सभा में वे भी हमें आशीर्वाद, आशीर्वचन दें।
आचार्य सिद्धेश्वर पादुकाभ्यो नमोस्तु सीतापति पादुकाभ्याम। अंजनानंदनम वीरम जानकी शोकनाशनम कपीशमक्षहंतारम वंदे लंका भयंकरम, वंदे लंका भयंकरम। संत बड़े परमार्थी भेष धरे अवधूत, राम नाम को गोला फेंके भाग जाए सब भूत। सियावल रामचंद्र की, बागेश्वर धाम की, परम पूज्य अनंत श्री विभूषित श्री बद्रीनाथ वाले महाराज जी की, परम पूज्य श्री जगतगुरु भगवान की, सब संतन की, परम पूज्य अनंत श्री विभूषित हनुमानगढ़ी वाले श्री राजूदास जी महाराज जी की, परम पूज्य अनंत श्री विभूषित पठानकोट वाले महाराज जी की, परम पूज्य अनंत श्री विभूषित चित्रगुप्त वाले पीठाधीश्वर महामंडलेश्वर जी की, परम पूज्य अनंत श्री विभूषित छोटी छावनी वाले पूज्य महाराज जी की, श्री व्यास जी महाराज की, वात्सल्य मूर्ति हमारी बुआ जी, और जिन्होंने हजारों ऐसी बेटियों को अपना रखा है जिन बेटियों का कोई नहीं है। हमने चित्रांकन के माध्यम से, लोगों के मुखारविंद से, श्री धाम वृंदावन के ब्रजवासियों के मुख से सुना, उन छोटी छोटी बेटियों को गोद में ले रखा, अपनी छत्र छाया में पूज्या हमारी बुआ जी ने ले रखा है, जिनका इन दुनिया में कोई है ही नहीं। उनके जीवन का सहारा और अद्भुत यह है कि उन बेटियों की मां भी आप हैं और पिता भी आप हैं। ऐसी वात्सल्य मूर्ति पूज्या सबके लिए तो दीदी मां हमारी बुआ जी हैं। आज कृपा पुनः हुई है। पिछली बार भी आपका आशीर्वचन और आपके दर्शन बागेश्वर धाम के समस्त परिवारजनों को मिले थे लगभग ढाई वर्ष पूर्व में।
बगल में ही एक और दिव्य विभूति विराजमान है मंच पर, जिनके दर्शन करके हम सब धन्य हो रहे हैं। ऐसे श्री राम जन्मभूमि न्यास में 22 जनवरी को जब प्रभु श्री राम की प्राण प्रतिष्ठा हुई और आपने वक्तव्य दिए और आपके वक्तव्य के साथ साथ हमारे भारत देश के माननीय प्रधानमंत्री जी के व्रत को आपने पूर्ण करवाया, ऐसे परम पूज्य अनंत श्री विभूषित महाराष्ट्र की धरती पर संत ज्ञानेश्वर की भूमि में सनातन संस्कृति और संस्कृत के प्रचार के लिए पूरे भारत में अनेकों संस्कृत विद्यालय आपने चलवा रहे हैं। ऐसे परम पूज्य श्री, नाम लेने में दास की निश्चित रूप से धृष्टता होगी। पूज्य महाराज जी पर कैमरा कर दिया जाए सोई ठीक रहेगा। अकेले में तो नाम लेने में दम पड़ जाती है, सामने सामने में ये लगने लगता है कि कहीं विस्फोट ना हो जाए। तो पूज्य महाराज जी का भी दर्शन हम सबको हो रहा। बोलना तो हमें नहीं चाहिए था, लेकिन अब रहा भी नहीं जा रहा। शुगर वाले को अकेले में रसगुल्ला मिल जाए तो वो इतना खाता है, जिसका जितना उसका खाता भी नहीं होगा उतना खाता है। उसी प्रकार हमारे जैसे धूर्त मूर्ख को माइक मिल जाए तो बोलने की आदत पड़ जाती है। आज हमारे पूरे बागेश्वर परिवार के भाग्य जाग गए, इतने महापुरुष यहां पधार गए हैं। जितना भी परिकर, सेवादार, मंडल, यहां बैठे लोग, मंगल की पेशी वाले, बागेश्वर धाम के दर्शनार्थी, ये सब पनकी वाले पूज्य महाराज जी भी विराजमान हैं और महामंडलेश्वर जी भी विराजमान हैं, पूज्य श्री राम जी महाराज जी भी विराजमान हैं पंजाब से। 110 वर्षीय महात्मा भी आ, हम प्रयाग से, अभी हम वहाँ व्यस्त थे, लेकिन अभी अभी दृष्टि चरणों के ऊपर हम दास की नजर पड़ी। 110 वर्षीय पूज्य महात्मा प्रयाग से पूज्य महाराज जी पधारे हुए हैं। आप, आपकी उम्र बहुत हो गई और लेकिन आप बहुत अद्भुत कृपालु हैं। पिछली बार भी कृपा करके पधारे थे। यह आज का 5 तारीख का और कोई विशेष वार्ता के लिए संत सम्मेलन नहीं रखा। हमको संतों का बुलाने का चाहिए था बहाना। तो कथा और यज्ञ के माध्यम से तो आते हो, कुछ नहीं आते कि कन्या विवाह तो हर साल होता है तो आ जाएंगे। तो हमें लगा कि एक बढ़िया उपाय है। ये बहाना हमने ऐसे नहीं पाया, एक विधर्मी के मुंह से पाया।
एक विधर्मी ने कहा कि राम मंदिर बन गया तो क्या देश का भला हो गया। अब पंडित पुजारी मजे उड़ाएंगे, दान पेटी में चढ़ावा आएगा, और पंडित पुजारी उसके मजे उड़ाएंगे, संतों के तो मजे हैं। और कृष्ण जन्मभूमि के लिए भी आप बात भी करो तो काय के लिए? तो विचित्र बात हमको सुनकर के ठेस पहुंची। तब हमने उसको बड़ी विनम्रता पूर्वक कहा कि पंडे पुजारी के लिए दान पेटियां नहीं हैं, भारत के विकास के लिए और सनातन के वर्चस्व को बनाने के लिए है। और राम मंदिर में न्यास है, वहां पंडे पुजारी तो केवल ठाकुर जी की सेवा कर रहे हैं, रघुनाथ जी की, उसका एक विधिवत न्यास है, ट्रस्ट है। उस न्यास के अंतर्गत वहां पर बैरिकेटिंग, साफ सफाई, सफाई कर्मचारी, वहां की व्यवस्था। तो जितने भी भारत के मंदिर हैं, हम सब सनातनी हिंदू दो पैसा पांच रुपया तुलसी पत्र अर्पित करते हैं, उससे केवल पंडे पुजारियों का भला नहीं हो रहा है। बागेश्वर धाम पावन तीर्थ की इस क्रांति से ये पूरी दुनिया को बताना चाह रहे हैं कि केवल मंदिर ही एक ऐसे हैं जिससे हिंदुओं में एकता हो सकती है। इसी संकल्प को लेते हुए हमने फिर पांच तारीख के लिए यह विचार किया कि जब सभी संत आएंगे तो हम ये बात उनके चरणों में रखेंगे। संत बड़े दयालु होते हैं, बड़े कृपालु होते हैं, और हमारे तो प्राण भी संत हैं, और हमारा तो जीवन में श्वास और हमारे जीवन में जो कुछ भी है इन संतों के चरणों के ही प्रताप के कारण है। बहुत लोग अकेले में हमें मिलते, वो कहते आपके चमत्कार का राज क्या है? वो हमसे पूछते हैं आपके सिद्धि का चमत्कार का राज क्या है? हम सच बतावें, हमारे चमत्कार का इतना सा राज है, जो अब ये पधारते हैं और हम जब दंडवत प्रणाम करते हैं और जब ये मुस्कुराकर आशीर्वाद दे देते हैं, यही हमारे चमत्कार का राज है और दूसरा कोई राज नहीं है। तो बिना विलंब किए, क्योंकि हम भी भूखे हैं, हमारी बुआ जी भी भूखी हैं, प्रसाद पावेंगी क्योंकि पधार बहुत लंबी यात्रा करके। यहाँ हमारे छतरपुर जिले का दूसरा सौभाग्य है पूज्य महाराज जी, बगल में एक स्थान है सिजई धाम, बुआ जी के गुरु जी, उनका भी नाम लेने में दास की धृष्टता, पूज्य महाराज जी यहीं विराजमान रहते कई दिनों तक, और खूब गौ सेवा होती है, खूब गौ सेवा होती है। जंगल में है बुंदेलखंड चुना, ये हमारे बुंदेलखंडियों का सौभाग्य है कि उन पूज्या दीदी माँ ने बुंदेलखंड को चुना है। एक उत्तराखंड है वो देवभूमि है, एक बुंदेलखंड है ये भी देवभूमि है।
केवल एक बुंदेलखंड महाराज जी ऐसा है जहां राम जी चौदह वर्ष के वनवास में बारह वर्ष यहां रहे, चित्रकूट में। यही वो बुंदेलखंड है जहां वेदव्यास जी ने जन्म लिया, कालपी में। यही वो बुंदेलखंड है महाराज जी जहां की रानी लक्ष्मीबाई की चर्चा विदेशों तक डंका आज भी बज रहा है। यही वो बुंदेलखंड है महाराज जी जहां छत्रसाल महाराज जैसे वीर हुए हैं। यही वो बुंदेलखंड है जहां आला उदल की चर्चा धर्म विरोधियों की सीने पे आज भी सांप लौट जाते हैं। यही वो बुंदेलखंड है जहां कंदरिया महादेव खजराहे की खजुराहो की शिल्पकला, बाहर काम तो भीतर राम, ऐसा हमारा बुंदेलखंड। तो हम उन लोगों का तो सौभाग्य तब जाग गया जब सजई धाम में पूज्य या दीदी माँ ने और पूज्य महाराज जी यहाँ विराजमान हो गए। तो हम सब बुंदेलखंड वाले बड़े सौभाग्यशाली हैं कि सजई धाम बगल में ही है, यहाँ से मुश्किल से पचास किलोमीटर है, लगभग पचास किलोमीटर है। हम तो छतरपुर जिले के जितने भी प्रियजन यहाँ हैं, प्रार्थना करेंगे कभी सजई धाम जाओ, खूब गौ सेवा हो रही है। और आप लोगों को गौरव करना चाहिए, दीदी माँ अब अपने ही बुंदेलखंड की हैं। हाँ, वहां वात्सल ग्राम तो है वृंदावन में, पर एक ये भी तो हम सब, आप सब महापुरुष विराजमान हैं, कुछ कहना नहीं है, विनम्र प्रार्थना है, आप भी विराजमान हैं। पूज्य हम जब आलिंदी गए थे अभी महाराष्ट्र आलिंदी में, तो पूज्य महाराज जी का हमारे भारत ने भी अमृत महोत्सव मनाया, भारतवासियों ने पचहत्तरवां पचहत्तरवां अमृत महोत्सव मनाया। जगत गुरु तुलसी पीठाधीश्वर धर्म चक्रवर्ती पद्म विभूषण रामानंदाचार्य पूज्य हमारे गुरुदेव का भी अमृत महोत्सव हम लोगों ने अयोध्या में मनाया। दो जगह अमृत महोत्सव का आशीर्वाद और बधाई लूटने के बाद हम रुके नहीं, हम महाराष्ट्र गए। महाराष्ट्र में संत ज्ञानेश्वर की पावन भूमि में आलिंदी में जाकर परम पूज्य अनंत श्री विभूषित पूज्य श्री गोविंद देवगिरी जी महाराज जी का अमृत महोत्सव भी हम सबने मनाया। तो वहां पर पूज्य मलूक पीठ वाले महाराज जी की आज्ञा लगी और एक बड़ी खुशखबरी हम आज घोषणा कर रहे हैं कि पूज्य महाराज जी के मार्गदर्शन से और महाराज जी की कृपा से उनके ही खर्चे से बागेश्वर धाम पर संस्कृत गुरुकुलम बनने जा रहा है। वहां पर महाराज जी ने पक्का किया था, लेकिन कब? पहले एक गुरुकुलम पूज्य महाराज जी अयोध्या में राम मंदिर के पास बनवाएंगे, उसके ठीक बाद बागेश्वर में। हमें यह भी याद है।
महाराज जी ने यह कहा था कि ये बच, इसमें एक नोट लगा दिया था, वो होता ना जैसे, बोले बनेगा तो पर नोट, राम मंदिर अयोध्या के गुरुकुलम बनने के बाद। तो हम सब बुंदेलखंड वालों को अब यह समझना है, पूरे भारत के लोगों को आज पांच तारीख के माध्यम से हम सबको इन संतों का साथ देना है और हम संतों के साथ हम सबको मिलकर के अब ये धर्म विरोधियों को बताना है, मठ मंदिर पुजारियों की जेब भरने के लिए भर नहीं है, हमारे मठ मंदिर गरीब बेटियों का घर भी बसाते हैं। हमारे मठ मंदिर पूज्य दीदी मां जैसी भगवती के साक्षात भगवती स्वरूपा की जैसी उनकी छत्र छाया में अनाथ बच्चों को पढ़ाते भी हैं, बढ़ाते भी हैं और उनको गुणवान बना करके भारत का भविष्य बतलाते हैं। हमारे मठ मंदिर में आने वाले दान पात्र की राशियों से केवल मंदिरों का विकास नहीं होता। आलंदी संत ज्ञानेश्वर की भूमि, संतों की भूमि, महाराष्ट्र में रहने वाले संत प्रवर्तक पूज्य महाराज जी, पूज्य श्री आचार्य श्री विभूषित गोविंद देव गिरी जी महाराज जैसे महात्मा सर्वत्र जा जा करके संस्कृत विद्यालय बनवा करके चलवा करके भारत की संस्कृति को भी बचाते हैं और भारत को हिंदू राष्ट्र बनवाने का संकल्प पूरा करवाते हैं। तो आज के इस पांच तारीख के संत सम्मेलन की प्रमुख भूमिका यह है कि हमारे आपके ऊपर कोई भी अगर मंदिरों पर उंगली उठाए तो अब हमें जवाब देना पड़ेगा, चुप नहीं रहना पड़ेगा, उन विरोधियों को मुंह तोड़ जवाब देना पड़ेगा। शेष बचे हुए भारत के मंदिरों से भी एक एक अस्पताल बनवाना चाहिए। कौन कौन इसमें समर्थन में है? तो बड़े कंजूसी के साथ क्यों हो? जय श्री राम, जय श्री राम। तो क्या आप चाहते हो? बोलो। तो फिर सपोर्ट कौन कौन करेगा? अगर कोई विरोध करेगा तो ठटरी कौन कौन बारेगा? घर के बाहर निकलने की जरूरत पड़ेगी तो कौन कौन निकलेगा? बातों में कि सच्ची, एक दो दिन के लिए कि वास्तविक करके बताओगे? पक्का पक्का पक्का? तो लो भैया, भारत हिंदू राष्ट्र हो ही जाएगा। बस इसी भाव को जब तक संत नहीं पहुंचते तब तक भूमिका नहीं बनती। हमारे महंत राजू दास जी महाराज बहुत अद्भुत बोले, हमको पहले यही पता था कि ये फायर बाबा हैं, आज हमको देखने को मिल गया कि फायर ब्रिगेड बाबा है। ये बड़े वाले तोप हैं, इनसे तो इनसे तो टकराना यूं मान के चलो धर्म विरोधियों का भस्म होना है। सभी संत महात्मा विराजमान, आचार्य पूज्य श्री संतों की कृपा, यज्ञाचार्य जी हमारे अनुज आचार्य श्री इंद्रेश उपाध्याय जी की कथा का प्रभाव, और यहाँ पर राजपीठ के भी राज्यसभा सांसद जी भी विराजमान हैं।